दोस्तों, कुछ महीनों पहले मैंने कंपाउंड से चॉकलेट बनाने का बहुत ही आसान तरीका आपके साथ शेयर किया, जिसे आप सभी ने बेहद पसंद किया। कई लोगों की गुजारिश थी कि मैं बिना कंपाउंड के भी चॉकलेट बनाने का तरीका शेयर करूँ। तो आज आपके लिए मैं बिना कंपाउंड के तीनों फ्लेवर की चॉकलेट का बहुत ही सिंपल मेथड लेकर आई हूँ, जिसे घर में बनाना बेहद आसान है और खाने में भी ये चॉकलेट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर आपको मेरी बात पे यकीन ना हो तो पूरी रेसिपी देखिए।
हेलो दोस्तों, Triveni's Paakshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे हमारे आने वाले हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल के बारे में फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज की इस रेसिपी की तरफ।
तो चॉकलेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर milk powder लिया है। ये एवरीडे का milk powder है जो हर जगह पर आसानी से मिल जाता है। दस रुपये वाले चार पैकेट milk powder लिया है। इसके अलावा एक्स्ट्रा वर्जिन coconut oil लिया है जो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये कोल्ड प्रेस्ड है, तो आपको खाने वाला नारियल तेल इस्तेमाल करना है। और vanilla essence, cocoa powder, icing sugar और एक मेज़रमेंट के लिए टेबल स्पून लिया है। इन सभी चीज़ों को माप तोल कर आप तीनों तरीके की चॉकलेट बहुत ही आसानी से तैयार करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मिक्सी के जार में हम डाल देंगे सात tablespoon, seven tablespoon milk powder, क्योंकि सबसे पहले हम white chocolate बनाएंगे। तो सात टेबल स्पून जब आप milk powder डाल दें तब आप इसमें डालिए दो टेबल स्पून icing sugar, क्योंकि ये पहले से थोड़ा सा मीठा रहता है milk powder, तो शुगर की मात्रा थोड़ी कम ही डालेंगे। और अब इसमें जाएगा तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून नारियल तेल। और दोस्तों, अगर आप नारियल तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो भी मेल्टेड होना चाहिए और बटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो भी मेल्टेड होना चाहिए। और बटर अगर ले रहे हैं तो अनसॉल्टेड बटर लें। अब इसमें चार से पाँच बूंदे vanilla essence की डाली हैं जो कि optional है। और इसे आप दो से तीन मिनट के लिए ब्लेंड कर लें, जिससे इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो जाए और जब आप चॉकलेट बनाएं तो बहुत ही बढ़िया से मुंह में घुल जाने वाली चॉकलेट बन के तैयार हो। तो दो से तीन मिनट अच्छे से ब्लेंड कर लेने के बाद आप टेक्सचर देख सकते हैं कितना परफेक्ट है। ये लीजिए, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ ये टेक्सचर तैयार हुआ है। इसे अब हम मोल्ड में डालकर अच्छे से एक जैसा फैला लेंगे, जिससे हर तरफ से चॉकलेट बिल्कुल एक जैसी बने, कोई भी एयर बबल्स ना रहें। तो बस जैसे आप कंपाउंड की चॉकलेट बनाते हैं वैसे ही आपको इसे बनाना है और इसकी साइज़ और शेप आप अपनी पसंद के हिसाब से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर बार वाला मोल्ड लिया है जो आप देख रहे हैं। अब उसी जार में हम डाल देंगे चार टेबल स्पून cocoa powder और अब इसमें दो टेबल स्पून milk powder और चार टेबल स्पून icing sugar और चार से पाँच टेबल स्पून नारियल तेल डालेंगे। वही प्रोसेस है जो हमने पहले किया था। बस मेजरमेंट का आपको परफेक्ट ध्यान रखना है। वैसे आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, डिस्क्रिप्शन में आपकी सुविधा के लिए मैंने सभी चीज़ों की मात्रा लिख दी है। तेल डाल देने के बाद फिर से आप इसमें vanilla essence डाल सकते हैं।
और उसके बाद फिर से आपको इसे दो से तीन मिनट तक सेम प्रोसेस से चर्न करना है, यानी कि ब्लेंड करना है। और अच्छे से जब ब्लेंड हो जाए तब आप इसे मोल्ड में डालकर शेप दे दें। तो ये हमारी यहाँ पर milk chocolate बनकर तैयार है, यानी कि milk chocolate का मिश्रण पूरी तरह से रेडी है। तो बस इसे भी हम अच्छे से डालकर फैला लेंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये मिश्रण को ब्लेंड करते हुए अगर लगता है कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी लूज़ कम है तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल मिला सकते हैं, क्योंकि कई बार milk powder की क्वालिटी और cocoa powder की क्वालिटी पे भी ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो अच्छे से आप डालकर इसे मिक्स कर ले, बस ज़्यादा तेल कभी ना डालें, नहीं तो chocolate जमने में बहुत मुश्किल होती है। अब उसी जार में हम डाल देंगे चार टेबल स्पून cocoa powder, क्योंकि अब हम Dark chocolate बनाएंगे। Cocoa powder डाल देने के बाद अब हम इसमें डालेंगे तीन टेबल स्पून icing sugar, क्योंकि इसमें शुगर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहने से cocoa powder का टेस्ट थोड़ा कड़वा कम आता है। अब इसी में हम डालेंगे तेल, तकरीबन तीन टेबल स्पून। तो अच्छे से तेल डाल दीजिए। उसके बाद फिर से आपको कह दूं कि आप इसमें vanilla essence अपनी पसंद से डालें या ना डालें, और सेम प्रोसेस से हम इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर बर्तन भी ज़्यादा गंदे नहीं हुए, एक ही जार में तीनों ही chocolate का काम भी हो गया। बस सबसे पहले आप वाइट बनाएं, फिर मिल्क बनाएं और फिर डार्क बनाएं, जब भी आप बनाना चाहें, अगर आप तीनों फ्लेवर की एक साथ बनाना चाहें तो। तो ये देखिए, ये मिश्रण पूरी तरह से तैयार हो गया है। इसे भी हम मोल्ड में डालकर अच्छे से एक जैसा सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा ना आपको अवन की ज़रूरत है, ना माइक्रोवेव की, ना कंपाउंड की, ना cocoa butter, ना बटर, ना ही मेल्ट करना, ये सब झंझट इसमें बिल्कुल नहीं है। बस सामान को सही नाप तोल से आप ले लें और उसके बाद एक जार में ही सारा काम कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर रेडी हो गई। अब हम इसे अच्छे से टैप करके रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर सभी chocolates रेडी है। अब आप देखेंगे जो cocoa powder है उसका कलर बहुत डार्क है, क्योंकि डार्क और milk chocolate के कलर में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, क्योंकि मैंने यहाँ पर डार्क cocoa powder का यूज़ किया है। दो टाइप के cocoa powder आते हैं, लाइट और डार्क। तो जो भी आपको टेस्ट पसंद हो आप उसे परचेज़ करके chocolate बना सकते हैं। इस cocoa powder का मैंने लिंक भी दे दिया है और इसका पिक्चर भी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जिसे मैंने अमेज़ोन से लिया है। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, लेकिन मैंने इसे यूज़ किया है और रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया। तो इन सभी chocolates को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और ये chocolates अब काफ़ी अच्छे से तैयार हो गई, ऊपर से काफ़ी ड्राई हो गई हैं। तो अब हम इसे लूज़ कर देंगे। और सिलिकॉन मोल्ड का भी यही फ़ायदा है दोस्तों, क्योंकि कई लोग मोल्ड लेने के वक्त कंफ्यूज रहते हैं, तो सिलिकॉन मोल्ड लेने से chocolate टूटने का डर नहीं रहता है, डी मोल्डिंग में बहुत आसानी होती है और मेंटेन करना भी बहुत आसान है। तो ये भी कोई पेड प्रमोशन नहीं है, बस जो मैंने महसूस किया वो आपके साथ शेयर किया है।
तो ये देखिए, तीनों ही चॉकलेट यहाँ पर अच्छे से रेडी हो गई हैं और आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी चॉकलेट्स बनी है। यकीन मानिए दोस्तों, खाने में बहुत टेस्टी है। तो दोस्तों, यहाँ पर चॉकलेट आपकी बिना कंपाउंड के रेडी हो गई, लेकिन हर चीज़ में अगर कुछ खूबियाँ होती हैं तो कुछ खामियाँ भी होती हैं। ये बात मैं आपको क्यों कह रही हूँ, अगर आप मेरी आगे की बात को ध्यान से सुनेंगे तो खुद ही समझ जाएंगे। दोस्तों, ये जो चॉकलेट्स है ऑयल बेस्ड चॉकलेट है, इनमें काफ़ी सारा तेल लगा है जो आपने भी देख लिया। तो इतना तेल होने की वजह से अगर ये थोड़ी सी देर गर्मी के कांटेक्ट में रहती है तो मेल्ट होना बहुत जल्दी शुरू कर देती हैं। तो आपको इन्हें बनाकर फ्रिज में ही स्टोर करना है, बिना फ्रिज के आप इन्हें नहीं रख सकते। अगर गर्मियों का मौसम है तो आप बिल्कुल भी इसे बाहर ना रखें। अगर सर्दी का मौसम है और बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है तब आप इसे बाहर रखकर इंजॉय कर सकते हैं। तो ये चॉकलेट बहुत ही जल्दी मेल्ट होती है। दूसरी बात दोस्तों कि आप इसे सफ़र में नहीं ले जा सकते, साथ ही में आप इसे किसी को गिफ्ट नहीं दे सकते या सेलिंग पर्पज़ से आप इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि ये चॉकलेट बहुत ही जल्दी धब्बे लेती है। धब्बे कैसे ले लेगी वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। इसके ऊपर स्पॉट आते हैं, वो स्पॉट्स कैसे आते हैं और इसकी फिनिशिंग कैसे डैमेज हो जाती है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों, इसकी कॉस्टिंग भी हमें कंपाउंड की चॉकलेट से ज़्यादा लगती है। पूरी कॉस्टिंग मैंने इतनी जो चॉकलेट में सामान लगा उसकी स्क्रीन पर दे दी है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि तीन सौ पंद्रह रुपये में सिर्फ छः बार यहाँ पर रेडी हुए हैं। यही अगर आप कंपाउंड से बनाते तो रेट आपको और भी कम लगती। दूसरी बात, कंपाउंड्स बहुत आसानी से मिलते हैं और पॉकेट फ्रेंडली होते हैं। एक सौ तीस रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये तक के कंपाउंड बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएंगे और बहुत ही अच्छे वाले और कवर्चर चॉकलेट आप लेना चाहें तो और भी अच्छी बात है, तो वो भी आपको आसानी से मिल जाते हैं और क्वांटिटी काफ़ी सारी बन जाती है। अगर आप सेलिंग पर्पज़ से लेना चाहते हैं तो भी आपको कंपाउंड ही लेने होते हैं, क्योंकि इन चॉकलेट से आप business नहीं कर सकते या फिर आप इसे गनाश बनाने में या बेकिंग में भी यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि कंपाउंड ही इन सभी चीज़ों में सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है। अक्सर लोगों ने यही कहा है कि कंपाउंड में और इन चॉकलेट्स में फ़र्क क्या है, तो यही फ़र्क है कि ये चॉकलेट सिर्फ आप खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारा ऑयल है, तो इतना ऑयल कोई भी आसानी से खाना नहीं चाहता है। तो ये देखिए, यहाँ पर ये सभी बातें मैंने आपको क्लियर कर दी, क्योंकि लोग बनाना तो बता देते हैं लेकिन पीछे की स्टोरी नहीं शेयर करते कि इन चॉकलेट का डिसएडवांटेज क्या है और एडवांटेज क्या है। खाने में कोई दिक्कत नहीं है, यकीन मानिए दोस्तों, टेस्ट में बहुत गजब की लगती हैं, लेकिन ये चॉकलेट हाथ लगते ही शाइनिंग खोना शुरू कर देती है, डल हो जाती हैं, क्योंकि तेल इतना रहता है ना कि इसकी वजह से ऊपर की शाइनिंग बहुत जल्दी डैमेज हो जाती है। जहाँ जहाँ आपकी उंगलियाँ लगेगी वहाँ वहाँ पर निशान आना शुरू हो जाएंगे और ये ड्राई नहीं होती। कंपाउंड वाली चॉकलेट रखे रखे ही ड्राई होना शुरू होती है, जिससे फिंगर्स के निशान हमें चॉकलेट पे नहीं दिखते, लेकिन इन चॉकलेट्स पे आपको बहुत सारे निशान दिख जाएंगे। ये देखिए, मैं थोड़ा सा हाथ लगा रही हूँ और आप देख सकते हैं। ये देखिए, आप देख रहे हैं ना कि कितनी जल्दी से इसकी शाइन डैमेज हो रही है। बस इसी तरीके से इसकी शाइन डैमेज हो जाती है। तो इस तरीके की चॉकलेट्स आप फिनिशिंग से अगर किसी को देना चाहें तो नहीं दे पाते।
यही सब बातें, बाकी टेक्सचर इसका बिल्कुल परफेक्ट आता है, जैसा नॉर्मल चॉकलेट का रहता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। टेस्ट में आप कम ज़्यादा चीनी ये सब भी रख सकते हैं, लेकिन आप इसे सिर्फ और सिर्फ खाने के लिए ही बनाइए। इससे आगे इस चॉकलेट का कोई ख़ास यूज़ नहीं होता है। मैं इसका टेक्सचर आपको तोड़कर बताती हूँ कि देखिए कितना परफेक्ट है, बहुत ही आसानी से मुंह में जाते ही घुल जाने वाली चॉकलेट बनी है। ये देखिए एकदम परफेक्ट ये चॉकलेट बनी है। लेकिन अब आप नीचे जिस पेपर पे रखी हुई थी उसे देखिए, सिर्फ पाँच ही मिनट में इसका जो तेल है वो निकलने लगा है, क्योंकि मौसम में हल्की हल्की गर्माहट है तब भी ये हाल है, तो सोचिए बहुत ज़्यादा गर्मी में ये चॉकलेट बहुत जल्दी मेल्ट होती है। और इसी तरीके से मैं दोनों चॉकलेट का टेक्सचर भी आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि दोस्तों कई लोग जब चॉकलेट बनाते हैं उसके बाद कमेंट्स करते हैं कि आपको ये सारी बातें वीडियो में ही बता देनी चाहिए थी, आपने इतनी मेहनत करवाई और उसके बाद हमें उतना मज़ा नहीं आया, ये चॉकलेट उतनी फिनिशिंग से नहीं बनी, जल्दी मेल्ट हो रही है। तो काफ़ी सारे जो डाउट्स हैं मैंने इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश की है। दोस्तों चॉकलेट से रिलेटेड बहुत सारे डाउट्स होते हैं और बहुत सारी बातें होती हैं, वो एक ही वीडियो में कवर नहीं हो पाती है, लेकिन इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, ताकि मैं कोशिश करूं कि आपके सवालों का जवाब दे सकूं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको कंपाउंड और oil based without compound chocolate में फ़र्क समझ में आया होगा। तो आप इस चॉकलेट को एक बार ट्राई कीजिए, आप जब खुद ट्राई करेंगे तो फ़र्क आपको अपने आप नज़र आएगा। तो आप भी इसे बनाएं और अपने परिवार के साथ इसका आनंद लें।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को दबा दें, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो ढेर सारा लाइक करें, अगर नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक करें। अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खाओ पियो और स्वस्थ रहो।